नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल AsclepiusAyurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे Asclepius wellness private limited company में जब भी प्लान देना हो या प्लान देने से पहले हम Introduction सेशन को कैसे करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले मैं अनंत फ्रॉम बक्सर डिस्ट्रिक्ट, और दोस्तों मेरा काम है 10, 20, 50 लोगों को एक जगह इकट्ठा करके स्वास्थ्य संबंधी जानकारी देना और अवेयर करना कि क्या, कब और कैसे खाएं और क्या ना खाएं, उन्हें उनके हेल्थ से रिलेटेड जानकारी देना हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम के जरिए। किंतु हम जैसे ही हेल्थ के बारे में बात करते हैं तो स्वाभाविक है कई लोगों के मन में ये सवाल ज़रूर उठेगा या उठा भी होगा कि क्या सामने वाला बंदा कोई डॉक्टर है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ क्लियर कर दूँ कि मैं कोई डॉक्टर नहीं, क्योंकि बीमारियाँ दो तरह की होती है, एक डिजीज़ होती है, एक लाइफ स्टाइल डिजीज़ होती है। यदि डिजीज़ की बात करें तो जल गया, कट गया या कोई बड़ा ऑपरेशन या डिजीज़, ये सब डॉक्टर ही सही करेंगे। पर अनडिसिप्लिन्ड लाइफ स्टाइल से होने वाले प्रॉब्लम को हम खुद भी अपने सूझबूझ से सही कर सकते हैं। हम इसी के ऊपर चर्चा करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, जब कोई बच्चा स्कूल से या बाहर से खेलकर घर पर आता है और तुरंत पानी पीने की जिद करता है, तो घर के लोग कहते हैं कि नहीं, अभी कुछ देर रुक जाओ, थोड़ी देर आराम करके ही पानी पीना है, नहीं तो सर्द गर्म हो जाएगा, बुखार हो जाएगा, या यदि उसको चोट लग गया है तो तुरंत ही हल्दी लगा दिया जाता है। तो क्या वो लोग डॉक्टर हैं? नहीं, ये लाइफ स्टाइल है। सभी लोग को मालूम है, यहाँ सभी को मालूम है अनडिसिप्लिन लाइफ स्टाइल के बारे में। उसी तरह हम भी यहाँ पर समाज में 10-20 लोगों को इकट्ठा करके अनडिसिप्लिन लाइफ स्टाइल से हो रहे समस्याओं से अवेयर करते हैं। यदि आप सभी के पास कुछ समय हो तो हम चित्रों के माध्यम से यहाँ पर हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम पर चर्चा कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर इसी तरह से Introduction Part कंप्लीट करना है और जो लोग रुके हुए हैं उनको चित्रों के माध्यम से, या आपके पास फोल्डर हो या प्रोजेक्टर हो, जो भी आपके पास स्रोत है उस माध्यम से आपको उनको अवेयर करना है। और अवेयर करते हुए AWPL के सारे products और बिजनेस प्लान के बारे में आगे की जानकारी देनी है। तो I hope आपको जानकारी समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।